हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL exam 2023 के 4 अगस्त की आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले जीके जीएस व करंट अफेयर्स के संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो हमारा आपके एग्जाम में पूछे जा रहे प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स तथा प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्स्टेंट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि 4 अगस्त की आल शिफ्ट में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छे स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? मोस्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, वन एग्जाम में बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। राइट आंसर होगा इसका, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। दोस्तों, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसी दिन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। उसके बाद जो नेक्स्ट बैठक हुई 11 दिसंबर 1946 को, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। पुनः नेक्स्ट बैठक हुई 13 दिसंबर 1946 को, इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था, जो कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को मान कर लिया गया। एक क्वेश्चन और बनता है जो कि बार बार पूछा जाता है, संविधान सभा को कब अंगीकृत किया गया? तो डेट था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी 9 दिसंबर 1946 से स्टार्ट हुआ और बनकर जिस दिन तैयार हुआ, पारित हुआ, अंगीकृत किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। एक क्वेश्चन और ध्यान रखेंगे दोस्तों, भारतीय संविधान सभा का गठन किस योजना के तहत किया गया था, ये पूछा जाता है। तो कैबिनेट मिशन योजना आप लोगों का राइट आंसर होगा, जिसमें टोटल तीन सौ नवासी सदस्य रखे गए थे। संविधान निर्माण के समय विभिन्न समितियों का गठन किया गया था, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें प्रारूप समिति थे जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। एक निर्मात्री समिति थी जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव को नियुक्त किया गया था। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है 11 जुलाई को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? आपके दोस्तों एग्जाम्स में महत्वपूर्ण दिवस से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। राइट आंसर होगा इसका 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट, जात्रा एवं बाउल लोक नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? तो ये दोनों पश्चिम बंगाल में प्रचलित हैं। नेक्स्ट, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध बताना है तो पंचायती राज से है। इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती राज का सुझाव दिया था, जिसमें ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ब्लॉक व जिला पंचायत शामिल थे। सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर से पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ये क्वेश्चन को दोस्तों हम लोग बार बार रिपीट करेंगे, रिवीजन करना भी जरूरी है। एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चन का आंसर हम लोग रिपीट कर लेते हैं। राइट आंसर होगा ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय के द्वारा अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में की गई थी। अब थोड़ा सा बात कर लेंगे यहाँ पे, एक है सत्यशोधक समाज जिसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने की। एक है दोस्तों प्रार्थना समाज जिसकी स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की। एक है दोस्तों रामकृष्ण मिशन की स्थापना जिसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने अपने आध्यात्मिक गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम से अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। एक है आर्य समाज जिसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में बम्बई में किया गया था। इन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था और इनकी एक विश्व प्रसिद्ध कृति है सत्यार्थ प्रकाश, ये भी बार बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत की मोटाई मापने वाली इकाई है तो डाब्सन है। डाब्सन में ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है। ओजोन परत वायुमंडल के समताप मंडल में विद्यमान है जो कि सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करता है। नेक्स्ट, डागला किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये छत्तीसगढ़ का है। डागला किस राज्य का लोक नृत्य है? छत्तीसगढ़ का। आगे चलेंगे, लोक नृत्य शास्त्रीय नृत्य से क्वेश्चन दोस्तों हम लोगों को बिल्कुल भी मिस नहीं करने हैं। नेक्स्ट, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर होगा देवेंद्र नाथ टैगोर। ये एक छूटा हुआ था, ये भी क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन है, मोपला विद्रोह जो कि 1921 में हुआ था, पूछा जा रहा है कहाँ पर हुआ था? तो केरल में हुआ था। अगर केरल आंसर में विकल्प में आपके ऑप्शन में नहीं दिया जाता है तो मालाबार तट दिया जाता है, क्योंकि मालाबार तट केरल राज्य में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Mathrubhumi book of the year पुरस्कार 2023 हाल ही में किसने जीता? क्वेश्चन को एक बार पुनः रिवीजन करेंगे। हाल ही में Mathrubhumi book of the year पुरस्कार 2023 किसने जीता? राइट आंसर होगा डॉक्टर पैगो मोहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिजन पत्रिका का संपादन किसने किया था? राइट आंसर होगा महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन, भारत द्वारा किस देश के साथ सबसे अधिक चीते प्राप्त करने का समझौता किया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका के साथ। और इसके साथ दोस्तों ध्यान रखेंगे, फिर पूछा जा सकता है, पिछली बार पूछा गया था दोस्तों, आठ चीता नामीबिया से मंगाए गए हैं, आप लोग जानते ही होंगे, कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में छुड़वाए गए थे। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अशोक के शिलालेख, अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का वर्णन है? तो ये तेरहवें शिलालेख में है और इसको पढ़ने का जो सबसे पहले श्रेय प्राप्त हुआ वो जेम्स प्रिंसेप को हुआ था। अगला क्वेश्चन है, एक अक्टूबर 2022 को स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में किसको सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया? तो इंदौर मध्य प्रदेश को किया गया। और एक लाख से कम आबादी में पंचगनी महाराष्ट्र को किया गया। रिवीजन कर लेंगे क्वेश्चन का दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी?
सत्यशोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर होगा 1873 में ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। इसका चर्चा हम लोग कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो केरल का है। मोहिनीअट्टम और कथकली ये दो शास्त्रीय नृत्य केरल से हैं। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो चाणक्य था और इन्हीं के सहायता से नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को परास्त कर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट, ओजोन परत है तो समताप मंडल में है, इस पर हम लोग चर्चा कर चुके हैं। नेक्स्ट, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किसने किया था? राइट आंसर होगा महमूद गजनबी ने। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आसरा पेंशन, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। आसरा पेंशन किस राज्य सरकार की पेंशन योजना है? तो तेलंगाना की है। कहाँ की? तेलंगाना सरकार की आसरा पेंशन योजना है। नेक्स्ट, बजट किस राज्य, बजट किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद बारह, एक सौ बारह के अंतर्गत आता है। और दोस्तों बजट शब्द का संविधान में कहीं पर भी कोई वर्णन नहीं, इसे वहाँ पे वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से जाना जाता है और यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में है। उसके बाद दोस्तों यही वित्तीय वर्ष के बारे में भी बात अब बात कर लेते हैं। तो एक अप्रैल से हमारा वित्तीय वर्ष आरंभ होता है और इसका आखिरी डेट है इकतीस मार्च। नेक्स्ट, किस मुगल शासक को न्याय की जंजीर के लिए जाना जाता है? तो जहांगीर को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक आपका राइट आंसर होगा सोलह सौ पैंसठ, ये भी ध्यान रखेंगे, यानी कि कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट, रजिया सुल्तान की मृत्यु कब हुई थी? तो पंद्रह अक्टूबर बारह सौ चालीस को। उत्तर भारत या भारत की प्रथम महिला मुस्लिम शासिका के नाम से जानी जाती हैं। नेक्स्ट, लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक बताने श्री अरविंद घोष आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, संविधान में मौलिक कर्तव्य के संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा एक मूल कर्तव्य बढ़ा दिया गया, तब से यानी कि टोटल मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। और यह संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए है जो कि संविधान का भाग चार ए है, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? राइट आंसर होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Hariprasad Chaurasia, most important question दोस्तों, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य से है? तो बांसुरी से है। नेक्स्ट, गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा लाला हरदयाल ने। अगला क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी या दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी तो गोदावरी होगी। नेक्स्ट, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने। अगला क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? राइट आंसर होगा कैलोरी में। नेक्स्ट, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर होगा महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन, किस गुप्त शासक को, किस गुप्त शासक ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी, शकों को पराजित करके। नेक्स्ट, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो महाधिवक्ता होता है। उसी तरह से भारत सरकार या केंद्र का प्रथम विधि अधिकारी महान्यायवादी होता है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 में है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, वायुयान की ट्यूबों में कौन सी गैस भरी होती है? वायुयान की ट्यूबों में कौन सी गैस भरी होती है? राइट आंसर होगा हीलियम। अगला क्वेश्चन, रक्त रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? तो वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। नेक्स्ट, शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य से है? तो संतूर से है। सारे कलेक्ट कर लिए हैं दोस्तों। नेक्स्ट, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया था? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया था। नेक्स्ट, गीत गोविंद की रचनाकार, राइट आंसर होगा जयदेव। अगला क्वेश्चन है, सेरीकल्चर का संबंध, राइट आंसर होगा रेशम कीट पालन से। नेक्स्ट, सोन नदी कहाँ से निकलती है? राइट आंसर होगा अमरकंटक पहाड़ी से। अगला क्वेश्चन है, जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? राइट आंसर होगा स्वर्णरेखा नदी के तट पर। नेक्स्ट, फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस ने। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? राइट आंसर होगा इब्राहिम लोदी। नेक्स्ट, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? राइट आंसर होगा जेम्स चैडविक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपाधियों का अंत मूल अधिकार से है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद 18 में है। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, ज्ञानपीठ पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? तो जी शंकर कुरुप्पू को दिया गया था। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें, वह चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thanks for watching.